Hey all right and welcome to all in today's the Hindu news discussion. Now daily के बेसिस पर हम पेज वाइज डिस्कशन करते हैं UPSC प्रीलिम्स और मेंस के लिए, और जो भी हम न्यूज़ डिस्कशन करते हैं वो नोट्स के फॉर्म में करते हैं। सबसे पहला सेक्शन हमारा ये रहता है कि ओवरऑल न्यूज़पेपर को देख लेते हैं कौन कौन सी न्यूज़ आई हैं। देखिए जो साइक्लोन है ताउती, वो बार्ज ऑफ मुंबई यानी कि शिप्स से भी बहुत सारी जो बॉडीज़ हैं वो रिकवर की गई और 50 से ज़्यादा लोग भी अभी तक मिसिंग है। कोविड नाइन्टीन की जो वैक्सीन है वो कब लगानी चाहिए उसके बेसिस पर मैं बताऊंगा। प्रेग्नेंट वीमेन के लिए क्या है, किसी को पहली डोज लग चुकी है फिर भी कोरोना हुआ है तो कब आपको लगाना चाहिए। व्हाट्सएप की जो प्राइवेसी पॉलिसी है उसके लिए हम यूरोपियन यूनियन और इंडिया के जो लॉज हैं प्राइवेसी के, दोनों को कंपेयर करेंगे। ब्लैक फंगस के बारे में डिटेल में जानेंगे कि ये क्या होता है, अभी ये क्यों न्यूज़ में है और इसकी जो मेडिसिन है इसका स्टॉक ख़त्म हुआ है, वो मेडिसिन का नाम क्या है। आरटीपीसीआर के बारे में जानेंगे। सीआईडी ऑफिशियल, अभी जो हमने कल सेडिशन लॉ पे मिस्टर राजू जो एमपी आंध्र प्रदेश के, उनको अरेस्ट किया गया, तो उनके अगेंस्ट अभी सीआईडी ऑफिशियल के अगेंस्ट कंटेम्प्ट प्रोसीड कर चुके हैं आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट। ये क्यों हुआ है वो डिस्कस करेंगे, एडिटोरियल जानेंगे क्या हुआ है। आ, आज हम पूरा डिटेल में जानेंगे मराठा जो रिजर्वेशन बिल है वन हंड्रेड सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट को इंडियन पॉलिटी के बेसिस पे, और कौन कौन से सोशल सिक्योरिटी के कानून हैं उसको डिस्कस करेंगे। इंडिया और पाकिस्तान में जो इकोनॉमिक एंगल है, जिसकी मैं बारे में हमेशा भी बात करता हूँ कि अगर दो देशों के बीच में अगर डिस्प्यूट सॉल्व कराना है तो इकोनॉमिक एंगल डालना होगा। क्या भारत और पाकिस्तान के बीच में इकोनॉमिक एंगल है ही नहीं, मतलब ट्रेड होता ही है या नहीं, इसके बारे में जानकारी मैं दूंगा। कुछ ट्रेड होता है वो किसके बीच में होता है वो हम जानेंगे। पीएम केयर्स फंड के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। छह नई यूनेस्को हेरिटेज साइट से जुड़ी हुई हैं भारत में, और अभी हम इसके प्रीलिम्स के फैक्ट को भी डिस्कस करेंगे, कितने केसेस हैं वो डिस्कस करेंगे। हमने कहा था सेक्स वर्कर और ट्रांसजेंडर के लिए हमेशा कोई भी स्कीम नहीं लाई गई है तो आ चुकी है। एनएचआरसी को डिटेल में डिस्कस करेंगे, फिर वर्ल्ड लेवल की, फिर इकोनॉमी लेवल की। नाउ विदाउट मूविंग फर्दर, आपको अगर सोशल मीडिया से कट भी हैं तो फिर भी टेलीग्राम एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पर बहुत सारे UPSC रिलेटेड चैनल है जो आपको हेल्प करते हैं। उनमें से एक है pr publication, तो सर्च बॉक्स में टाइप कीजिए at the rate P R publication, तो आप इस फ्री ग्रुप से ज्वाइन हो जाएंगे। नाउ इस फ्री ग्रुप में होता क्या है, सबसे पहले देखिए डेली के बेसिस पे एक UPSC मेंस का क्वेश्चन आपको दिया जाता है और उसके जो भी आंसर राइटिंग का मॉडल आंसर होता है जो हमारे पेड यूज़र करते हैं, तो वो भी मैं शेयर कर देता हूं ताकि आपको भी हेल्प मिल जाए, यानी कि वो डेली के बेसिस पर करते हैं तो आपको पता चल जाए कि किस तरह से एक आंसर लिखा जाता है। उसके साथ साथ दूसरे जो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के, डिजास्टर मैनेजमेंट के जो फैक्ट होते हैं मैं यहाँ पर शेयर करते रहता हूँ। तो आप ये फ्री UPSC और प्रीलिम्स के फैक्ट यहाँ पर से फ्री में अवेल कर सकते हैं। बट अगर आप चाहते हैं डेडिकेटेड तैयारी करना pr publication के साथ तो yearly plan ज्वाइन कर सकते हैं, सिर्फ फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है। जो भी हम ये डेली के बेसिस पर नोट्स देते हैं, वीडियो में शो करते हैं, वो आपको मिल जाते हैं। डेट वाइज The Hindu के नोट्स आंसर राइटिंग ग्रुप में आपको ऐड किया जाता है। सिक्स टू ट्वेल्थ आपको चैप्टर वाइज नोट्स मिलते हैं और फ़ोन गाइडेंस आपको मिल जाती है। अगर आप चाहते हैं सभी प्लान को, तीनों प्लान को एक साथ लेना तो नाइन नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अवेल कर सकते हैं। टेस्ट सीरीज एनसीईआरटी रिवाइज कर रहे हो तो आपको टेस्ट सीरीज मिल जाएगी। CSAT प्रीलिम्स का जो सेकंड पेपर होता है उसकी 16 प्लस वीडियोज़ हैं प्लस पीडीएफ हैं सभी, तो यानी कि आपका जो CSAT है वो पूरा क्लियर हो जाएगा। लेना कैसे है, दिए गए नंबर पर google pay फ़ोन पे कर सकते हैं। जो भी पेमेंट करेंगे उसकी स्क्रीनशॉट सेम नंबर पर व्हाट्सएप करनी है और हम आपको अपने टेलीग्राम प्राइवेट ग्रुप से ऐड कर लेंगे। आ, आपको जो एनसीईआरटी है आपकी ईमेल आईडी में मिल जाएगी और जो CSAT की वीडियोज़ हैं वो टेलीग्राम में मिल जाएंगी। नाउ स्टार्ट करते हैं सबसे पहले न्यूज़ से। 26 bodies recovered from barge of Mumbai, 49 remains missing. देखिए मुंबई तक ये गुजरात कोस्ट से आप सबका मुंबई कोस्ट तक पहुंचा और जो बड़ी बड़ी शिप्स होती हैं, देखिए इतना ज़्यादा विंड की स्पीड होती है कि वो बड़े बड़े शिप्स को भी नीचे गिरा देती है और बहुत सारे लोग तो आपको शिप्स के नीचे और दूसरी जगह मिलते हैं। नाउ 26 डेड बॉडीज़ देखने को मिली, किससे? बार्ज पी थ्री ज़ीरो फाइव एक बहुत बड़ी शिप थी, इसमें यह देखने को मिला। ये किस वजह से हुआ? Due to cyclone Tauktae, cyclone Tauktae की वजह से। और इसमें बहुत सारे सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चलाए गए। आईएनएस कोची ने एंटर किया मुंबई हार्बर में और अभी भी जो सर्च एंड रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहे हैं, फिर उसके बावजूद भी 50 से ज़्यादा लोग मिसिंग है। ठीक है, तो ये पूरी न्यूज़ है पहली। तो जल्दी जल्दी आज भी साइक्लोन ताउती के बारे में तीस सेकंड का एक रिवीजन मार लेते हैं। साइक्लोन ताउती, साइक्लोन ताउती आपका इंपॉर्टेंट जियोफिजिकल फिनोमिना में इंक्लूड में आएगा। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल जो ऑर्गेनाइजेशन होता है वो नेम्स, जो साइक्लोन के नेम्स होते हैं रोटेटिंग लिस्ट के बेसिस पे देता है। इस बार का जो वर्ड है ताउती वो म्यांमार में दिया है, जिसका मतलब बर्मीज लैंग्वेज में गैको होता है, मतलब छिपकली। और ये नेम जो है 169 कंट्रीज़ के नेम से होता है, released by IMD last year, right. अब जो 169 कंट्रीज़ थी वो क्या थी, मतलब देखिए इंडियन ओशन में तेरह कंट्रीज़ का अभी समूह है। जनरली जो भी इंडियन ओशन रीजन में, इंडियन ओशन रीजन में जो साइक्लोन आएगा उसमें तेरह कंट्रीज़ ने अपने अपने तेरह नाम दिए हैं, जिसके बेसिस पर अगर मल्टीप्लाई करोगे 169, तो हर एक कंट्री के जो तेरह नाम होंगे उसको धीरे धीरे यूज़ करेंगे। चलिए आपके लिए एक क्वेश्चन है, जो गति है साइक्लोन गति है वो किस देश ने दिया है, वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है, राइट।
दूसरा अगर बात करें क्या तेर हर एक कंट्रीज तेर हैं तो तेर ही देते हैं, या एक कन्वेंशन टाइप चला है, हालांकि कोई ऐसा बाउंडेशन नहीं है। पिछली बार क्या हुआ था, एट कंट्रीज थी तो हर एक कंट्री ने आठ नाम दिए थे, मतलब टोटल चौंसठ नाम, और जब चौंसठ नाम यूज़ कर लिए तो वो सब एक्सपायर हो गए, तभी 169 के नए नाम से दिए गए। अब जब नए नाम भी सब पूरे यूज़ हो जाएंगे तो उनको भी एक्सपायर करके दोबारा नाम से नेम वो दिए जाएंगे, राइट। नाउ सेकंड न्यूज़ आती है, COVID nineteen affected should defer shot by three months. Generally vaccination should be deferred by three months after recovery in individual. अगर सपोज किसको कोरोना हुआ है तो उसको जब रिकवरी हुई उसके तीन महीने के बाद आपको वैक्सीन देनी है, ऐसा नया मिनिस्ट्री हेल्थ मिनिस्ट्री का आया है। अब ऐसा नहीं कि किसी को कोरोना हुआ है तो उसमें उसको वैक्सीन नहीं लगेगी, ये याद रखना। अब आप कहोगे ठीक है ये तो आ, फैलाई बातें भी हो सकती हैं, नहीं ये फैलाई बातें नहीं है, ये है national expert group on vaccine administration for COVID nineteen N E G V A C, इसके रिकमेंडेशन के बेसिस पे आ, ये बताया गया है। और इनका भी पर्सनल एक तो ग्लोबल साइंटिफिक एविडेंस है इसमें और एक्सपीरियंस भी कहता है कि ये जो है कुछ तीन महीने के बाद देनी चाहिए। दूसरा ये भी रिकमेंड किया जाता है कि individual who have received at least first dose of vaccination, उसको पहली वैक्सीन लग गई है and got the infection before the completion of dosing schedule should be defer by three month. अगर एक वैक्सीन आपको लग चुकी है फिर भी किसी पर्सन को कोरोना हो जाता है तो फिर उसको भी तीन महीने रुकना पड़ेगा वैक्सीन के लिए। फिर उसके बाद तीसरी कैटेगरी के लोग वो हैं ऐसे पर्सन जिनको सीरियस जनरल इलनेस हो सकती है, जिनको आईसीयू हॉस्पिटलाइजेशन की ज़रूरत है, उनको भी चार से आठ हफ्ते तक रुकना है कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए। मतलब कभी-कभी हो जाता है ना, खून से रिलेटेड बीमारी होती है, ब्लड रिलेटेड डिजीज़ रहती हैं। बट अभी तक अगर बात आती है कि प्रेग्नेंट महिलाओं को लगानी चाहिए या नहीं, वो अभी डिस्कशन में चल रहा है। ये national technical advisory group on immunisation immunisation जो है अभी रिसर्च कर रही है। तो अभी जिस पे कैटेगरी है पर्सन पे, ब्लड पर्सन ब्लड डिजीज़ है जिसको, और किसी को कोरोना हो चुका है फिर भी वो डिफर करे, थोड़ा सा रुक जाए, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है scrap new privacy policy centre tells WhatsApp. अभी हमारी सरकार ने, मतलब भारत सरकार ने एक व्हाट्सएप को नोटिस लिख दिया कि आप जो कंट्रोवर्शियल अपडेट किया है आपने 2021 की पॉलिसी में, उन सबको हटा दीजिए। अब आप कहोगे कंट्रोवर्शियल अपडेट है क्या? मैं कहूँगा एज ए UPSC एस्पिरेंट आपको कंट्रोवर्शियल अपडेट नहीं जानना, बस ये जान लीजिए आपका जो प्राइवेसी है, डाटा सिक्योरिटी है, यूज़र फॉर इंडियन यूज़र है, वो हमारे भारतीय नागरिकों के अधिकार को, इंटरेस्ट को अभी क्या कर रहा है, वॉयलेट कर रहा है, राइट। तो इसके चलते हुए हमारी केंद्र सरकार ने कहा कि जो व्हाट्सएप की प्राइवेसी पॉलिसी है 2021, अभी उसको हटा दीजिए।
अब ठीक है, क्या भारत में एक ऐसा लीगल कानून है जिसके बेसिस पर सरकार कह रही है? हालांकि सरकार आईटी एक्ट के बेसिस पर बोलती है, ठीक है, आईटी एक्ट के बेसिस पर बोलती है। सरकार का कोई ऐसा आ, सिंगल जो इसी के रिलेटेड फोकस कानून है वो अभी तक नहीं है। ऐसा कानून यूरोपियन यूनियन में है, वो क्या कानून है उसको डिस्कस कर लेते हैं। Now what is the European Union law on data protection? अगर डाटा को बचाना है तो यूरोपियन यूनियन में कौन सा कानून चलता है? For mains GDPR importance for India, क्यों जीडीपीआर इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए वो जानेंगे। सबसे पहले यूरोपियन यूनियन का ये जान लेते हैं ये क्या है। इसका नाम है general data protection regulation. Most notable change है डाटा प्रोटेक्शन रेजिम का पिछले दो दशकों में। और यूरोपियन यूनियन ये कहता है कि जो हमारा जनरल डाटा प्रोटेक्शन रेगुलेशन है उसको हम जीडीपीआर कहते हैं। और जो ऐप्स के बीच में जो डाटा जाता है, जो शेयर होता है ना, एक आप यूज़ कर रहे हो कोई ना कोई एप्लीकेशन, चाहे आप आईओएस डिवाइस कर रहे हो या चाहे एंड्रॉयड डिवाइस कर रहे हो, तो आप एक तरह से डाटा शेयर करते हो, तो उसी के उसी से जो रिलेटेड प्राइवेसी डाटा को प्रोटेक्ट करने के लिए ये कानून यहाँ पर लाया गया है। User they are in control of their data much more than anywhere else in the world. पूरे विश्व में अगर कहीं पर भी देखो यूरोपियन यूनियन में सबसे ज़्यादा डाटा प्रोटेक्शन किया जाता है। इंडिया के पास ऐसा लॉ हो सकता है, all its draft version of law and it has been for few years now. देखिए बिलियंस ऑफ सिटीजन की प्राइवेसी बहुत ज़्यादा मैटर करती है, तो जीडीपीआर में क्या होता है, बहुत सिंपल है। जीडीपीआर में ये पता चल जाता है, ये सिटीजन्स का राइट होता है कि कौन सा डाटा देना है एप्लीकेशन को, कौन सा नहीं है, तो उसके लिए पूरी छूट रहती है, ठीक है। दूसरा, granting the citizen substantial right, जो मैंने बोला विद डाटा कंट्रोलर होता है। Those who determine why and how data is collected such as government और प्राइवेट न्यूज़ वेबसाइट, कौन सा डाटा लिया जा रहा है, कौन सा डाटा नहीं, कौन सा डाटा देना चाहिए नहीं देना चाहिए, ये भी पूरा सिक्योर रहता है। डाटा प्रोसेसर हो गया, such as an IT firms to which European Union firm has outsource its data analytics, ठीक है। अगर यूरोपियन यूनियन कोई अपना डाटा शेयर कर रही है इंडियन फर्म से, वो भी वहाँ के यूरोपियन यूनियन के जो सिटीजन है वो कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। तो under the GDPR a data controller will have to provide consent terms that are clearly distinguishable. Consent can not be buried in fine print that is incomprehensible to the lay person. यहाँ पर incomprehensible to the lay person, यहाँ पर यह बताया जाता है कि जो डाटा कंट्रोलर है पूरी क्लियर क्लियरिटी के साथ बताया जाता है वहाँ के नागरिकों को, और डायरेक्टली उस पर उस पर्सन के कॉन्सेंट होती है कि कौन सा वो डाटा देगा कौन सा डाटा नहीं देगा। एक तरह से मतलब फ्री फ्लो जो है डाटा का वो रोक सकते हैं वहाँ के नागरिक, क्योंकि उनके पास है जीडीपीआर। और ये भारत के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि देखो जो जजमेंट आई थी राइट टू प्राइवेसी एक फंडामेंटल राइट है, सबसे पहले तो उसके लिए ज़रूरी है। दूसरा, इतना ज़्यादा जो डाटा हमसे लिया जाता है हमारी प्राइवेसी के लिए ज़रूरी है, ठीक है। तो आप कॉन्स्टिट्यूशनल एंगल भी उसमें इंक्लूड कर देना। उसके बाद यहाँ देखिए आरजेडी यानी कि राष्ट्रीय जनता दल के लीडर तेजस्वी यादव ने अपना जो ऑफिस है उसको ही कोविड बेड में बदल दिया, ठीक है। तो ये बहुत सारे पॉलिटिशियंस भी कर सकते हैं। ये सिविल सोसाइटी का एक एग्जाम्पल मैंने दे दिया। ब्लैक फंगस, हाई कोर्ट ने अभी दिल्ली से ये बोला है कि यार आउट ऑफ स्टॉक चले गया है जो ब्लैक फंगस को ट्रीट करता है, जो कोविड नाइन्टीन से रिकवर कर रहे हैं। अब जनरली ब्लैक फंगस के लिए एक डिजीज एक दवा है, ठीक है, उसका नाम है amphotericin B, which is use for treating mucormycosis, black fungus. Black fungus को ही म्यूकोरमाइकोसिस कहते हैं, ठीक है। तो इसी अभी वैक्सीन की शॉर्टेज हुई है, अभी दिल्ली हाई कोर्ट ने बोला है कि यार शॉर्टेज पूरी करो ये। तो ब्लैक फंगस को थोड़ा सा डिटेल में जान लेते हैं, UPSC प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। नाउ ब्लैक फंगस कॉन्टेक्स्ट क्या है, ये एक ऐसी डिजीज है detected relatively frequently among COVID nineteen patient. Generally सभी राज्यों में देखने को मिल रहा है, जो कोविड नाइन्टीन से सफ़र कर रहे हैं उनको ब्लैक फंगस भी हो रहा है। uh, ये एक फंगल इन्फेक्शन है, सबसे पहले ये जान लीजिए। इसको म्यूकोरमाइकोसिस भी कहते हैं। और the disease often manifest in the skin, आपकी स्किन पर हो रहा है, अफेक्ट द लंग्स और ब्रेन को भी ये डैमेज कर रहा है। Caused by group of molds known as mucormycetes presently natural in the environment, जो प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं मोल्ड्स जिनको म्यूकोरमाइसिट्स कहते हैं, उसी की वजह से जो है ब्लैक फंगस जो डिजीज़ हो रही है या म्यूकोरमाइकोसिस हो रही है। किसको ये अफेक्ट करेगा? ये जनरली उनको अफेक्ट करता है where who are on medication for health problems that reduces their ability to fight environmental pathogen. मतलब जिसको ऑलरेडी हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं, जनरली मैं कहूँगा डायबिटिक पेशेंट को, उनका जो शुगर लेवल ऊपर और नीचे हो जाता है ना, और कभी-कभी क्या होता है दूसरी दवा भी दे दी जाती है, कोविड नाइन्टीन भी हो रहा है, उनको शुगर का लेवल भी बढ़ घट रहा है, और जो इरेशनल नंबर में जो नंबर ऑफ डोजेज होती है शुगर की, उससे क्या होता है ब्लैक फंगस के होने के चांसेस हैं। But diabetes one of the factor है, और दूसरी बीमारियों की वजह से भी ब्लैक फंगस वाले आ, मतलब उस पर्सन को ब्लैक फंगस हो सकता है। सिम्टम्स क्या है? सिन्यूजेज और लंग्स और such individual get affected after they inhale fungal spores from the air. ठीक है, मैंने कहा प्राकृतिक मोल्ड्स पाए जाते हैं इन्वायरमेंट में, तो अगर वो इनहेल कर ले रहा है तो उसके वजह से आ, ये लंग्स को और ब्रेन को डैमेज कर रहा है। वार्निंग साइन क्या हो रहे हैं? पेन और रेडनेस, आँख के नोज के अगेन रेडनेस हो रही है, पेन हो रहा है, फीवर बहुत ज़्यादा हो रहा है, हेडेक हो रहा है, कफिंग खांसी हो रही है, सांस लेने में प्रॉब्लम हो रही है। इसका ट्रीटमेंट क्या है यार? एंटी फंगल, जो मैं बता रहा था वैक्सीन, एम्फोटेरिसिन बी वैक्सीन जो है अभी उसकी शॉर्टेज चल रही है, तभी ये आया। एक सर्जरी भी इसकी ज़रूरत है। It is utmost importance to control diabetes, reduce steroid use, discontinue immune modulating drugs. यहाँ पर यही है कंट्रोल डायबिटीज़, ठीक है। यहाँ पर मैंने बोला ना एक डायबिटीज़ पेशेंट को सबसे ज़्यादा इन्फेक्ट ये करेगा। प्रिवेंशन क्या है, सबसे पहले मास्क लगाइए। अगर आप किसी डस्टी एरिया में जा रहे हैं जहाँ पर धूल है, शूज़ को पहनिए, लॉन्ग ट्राउज़र्स पहनिए, लॉन्ग स्लीव्ड शर्ट्स पहनिए, gloves, maintain personal hygiene including thorough scrub bath, ठीक है। कहने का मतलब है जो चार पाँच दिन तक नहीं नहाते, एक हफ्ते तक नहीं नहाते, वो बाथ लीजिए, वो नहाइए, ठीक है। जनरली बॉयज़ नहीं नहाते हैं, ठीक है, एक हफ्ते दो हफ्ते। वो कहेंगे सर आप तो अपने बारे में बता रहे, नहीं मैं दो तीन दिन में नहा लेता हूँ, राइट। Now lieutenant governor Delhi में ये बोला है कि आरटीपीसीआर की टेस्टिंग लगातार आप करते रहिए, ऐसा पूरा uh, जो है न्यूज़ आई है। यहाँ पर रैपिड एंटीजन टेस्टिंग के अगेंस्ट बोला गया है, उनसे बोला गया है कि वो कभी-कभी एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन नहीं देता, तो आरटीपीसीआर टेस्ट को बढ़ाइए, ठीक है। ये क्या होता है, उनके बीच में डिफरेंस क्या है एक रैपिड एंटीजन टेस्ट और आरटीपीसीआर के बीच में। नाउ सबसे पहले डिफरेंस देख लेते हैं आरएडीटी और आरटीपीसीआर। आरएडीटी ही आरएटी है, ठीक है। नेशनल सैंपल लिया जाता है, एंटीजन को डिटेक्ट किया जाता है, बस इतना सिंपल सी बात समझ लो। और जनरली ये कहीं पर भी परफॉर्म किया जाता है, लेबोरेटरी में भी परफॉर्म किया जाता है, लेबोरेटरी के बाहर भी परफॉर्म किया जा सकता है, ठीक है। कोई ऐसा पर्टिकुलर इसके लिए बना नहीं है। दो से यहाँ पर इसमें आरईटी में तीस मिनट में आपका रिजल्ट आ जाएगा। बट वहीं आरटीपीसीआर की बात करें, आरटीपीसीआर को दो से पाँच घंटे लग जाते हैं और किस तरह से सैंपल को ट्रांसपोर्ट भी करना पड़ता है, हर जगह नहीं होता, स्पेसिफिक लेबोरेटरीज में ही आरटीपीसीआर टेस्ट होता है। आरटीपीसीआर एक नाम है कैरी मुलिस का, एक अमेरिकन बायोकेमिस्ट हैं जो जिन्होंने पीसीआर टेक्निक डेवलप की थी, उनको इसके लिए नोबेल प्राइज़ भी मिला है केमिस्ट्री में 1993 में। पीसीआर क्या है, पॉलीमराइज चेन रिएक्शन। इसमें क्या करते हैं, डीएनए का एक सैंपल लिया जाता है, फिर उसको मल्टीपल कॉपीज बना दिया जा सकता है पीसीआर की मदद से, पर डीएनए का छोटा सा टुकड़ा, फिर चाहे वो आपका स्किन का टुकड़ा हो, बाल का टुकड़ा हो, उसके मल्टीपल कॉपीज बनाएंगे। फिर कोई रिसर्च करनी है रिसर्च करो, किसी को क्रिमिनल ढूंढना है क्रिमिनल ढूंढो, ठीक है, पीसीआर। बट मेन मुद्दे की बात यहाँ पर यह आती है कि कोरोना वायरस तो एक आरएनए वायरस है और जो पीसीआर टेस्ट बना है वो डीएनए के लिए बना है, डीएनए के मल्टीपल कॉपीज बना सकता है वो लेबोरेटरी में। तो होता क्या है, तभी पीसीआर के आगे आरटी जुड़ गया। देखो बहुत सिंपल है, मतलब रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज, मतलब रिवर्स कर देना, मतलब आरएनए वायरस को सबसे पहले डीएनए में कन्वर्ट किया जाता है, देन डीएनए तो किसके लिए बनी है, पीसीआर के लिए ही बनी है, फिर डीएनए के मल्टीपल कॉपीज, फिर कोरोना के लिए कितनी भी रिसर्च करो, वैक्सीन ढूंढो, ये सब उनके हाथ में है। तो समझे आरटीपीसीआर का मतलब क्यों होता है और क्यों दो से पाँच घंटे लगते हैं। नाउ कल भी हमने ये डिस्कस किया गया था, एक आंध्र प्रदेश के एमपी हैं, उन्होंने अपने जो सीएम हैं और उनके कैबिनेट मंत्री के अगेंस्ट कुछ चीज़ बोला और उनको अरेस्ट कर लिया गया। देखो कितनी बड़ी बात है कि एक एमपी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को अरेस्ट कर लिया जा रहा है कि आपने देशद्रोह किया है। अगर बात करें देशद्रोह की, देखो तो हमने ये कल आंसर राइटिंग कल ही की है 19 मई की UPSC sedition law has been matter of of debate for long in the country, specially इसके क्या क्या है और इसका हमने यहाँ पर आंसर राइटिंग के फॉर्मेट भी दिए हैं। तो सोचो कि जो हम करवाते हैं उसकी आंसर राइटिंग भी कर लेते हैं, जिससे कि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। ठीक है, आप कहोगे सेडिशन लॉ तो आपने करा दिया था सर, मैं कहूँगा आंध्र प्रदेश के सीएम के बारे में कुछ बोला, फिर उनके कैबिनेट के बारे में बोला, उनको अरेस्ट कर लिया गया। कंटेम्प्ट यहाँ पर से कहाँ से आया? बहुत सिंपल है यार, आंध्र प्रदेश के हाई कोर्ट ने एक डायरेक्शन दिया था कि जो ये एमपी है ना, उनको एमपी के राघु रामकृष्णन राजू को बोला था to Ramesh hospital for a checkup on May 17 को आप चेकअप के लिए ले जाओ, बट ये सीआईडी ऑफिशियल्स ने नहीं माना, इसलिए आंध्र प्रदेश की हाई कोर्ट ने कहा कि हम आपके अगेंस्ट अब कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग करेंगे। किस सीआईडी ऑफिशियल जिनको डायरेक्शन दी थी खुद हाई कोर्ट ने कि आप 17 मई को इनको हॉस्पिटल ले जाओ, हॉस्पिटल ले नहीं गए, मतलब कोर्ट की आपने डायरेक्शन जो बोला है उन्होंने उनको नहीं माना, राइट। तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब यही होता है जनरल स्टडीज पेपर 2 एक्सप्रेशन। सबसे पहले कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट क्या संविधान में लिखे हैं? नहीं। उसके लिए क्या एक कानून है? हाँ। कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मतलब होता है अगर कोर्ट के लिए आप डिसरिस्पेक्ट, डिग्निटी और उनके बोली हुई चीज़ों को नहीं मानोगे तो उसमें कंटेम्प्ट लगाया जा सकता है। कानून में दो तरीके कंटेम्प्ट हैं, सिविल और क्रिमिनल। अभी इस केस में जो है वो सिविल कंटेम्प्ट में आएगा, क्योंकि सिविल कंटेम्प्ट का मतलब होता है अगर कोर्ट ने कोई जजमेंट सुनाया है, डेकरी कोई डायरेक्शन दी है कि आप 17 मई को इनको हॉस्पिटल ले जाओ क्योंकि इनकी तबीयत ख़राब है, आपने फिर भी उसको जेल में डाला है, तो अगर जज की जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के जज होते हैं उनका जजमेंट, डायरेक्शन, ऑर्डर, रिट नहीं मानी तो सिविल कंटेम्प्ट आप में लगेगा। बट अगर आपने कोर्ट की अथॉरिटी को स्कैंडलाइज करा, फॉल्स इन्फॉर्मेशन फैलाई, इंटरफेयर किया the due course of judicial proceeding, interfere करना कैसे हो सकता है कि कोर्ट की प्रोसीडिंग आई बीच में आप नाचने लग जाओ, क्या वो है इंटरफेयर? नहीं। जनरली वो तो उसके लिए तो पुलिस वाले होते हैं, आप सबको पता है, आपको आने ही नहीं देंगे कोर्ट के अंदर जो बकीती आप कर पाओ, ठीक है। तो इंटरफेरेंस का मतलब ये होता है कि सपोज मान के चलो एक मर्डर केस किसी एक जज को सुनाना है, जज बैठा है अपनी चेयर में और आपने जज को कॉल किया, आपने मतलब किसी एक्स पर्सन ने, ठीक है, कि आपकी पोती यहाँ है, हो सकता है तो काली पहाड़ी के पीछे अपनी पोती को छुड़ाने आओ और अपने जजमेंट बदल देना, समझे? यानी कि आप उसको जो जजमेंट सुनाने वाले हैं जज है, आप उनको इन्फ्लुएंस कर रहे हो, चाहे आप किसी का किडनैप करके करो या उनको डरा या धमका रहे हो, तो ये क्रिमिनल कंटेम्प्ट में आएगा, ठीक है, समझ में आ गया। तो एक्ट 1971 में इसमें पनिशमेंट भी दी गई है, कि एक्ट में पनिशमेंट होगी। इसमें एक तो छः महीने की सज़ा हो सकती है और 2000 का फ़ाइन हो सकता है। और 2006 में इसमें कुछ सुधार किया गया था कि डिफेंस ऑफ ट्रूथ, मतलब जिसको अरेस्ट किया गया है उसको अपनी सत्यता पेश करने का मौका दिया जाएगा। और इसमें क्यों ज़रूरी है वही यार, कोर्ट की डिग्निटी मेंटेन होनी चाहिए। कुछ कॉन्स्टिट्यूशनल आर्टिकल है जो आपको प्रीलिम्स के लिए याद रखने हैं। आर्टिकल 129, इसमें सुप्रीम कोर्ट के पास पावर रहती है कि अपने कंटेम्प्ट को पनिश करे। और 142 में सुप्रीम कोर्ट इन्वेस्टिगेट कर सकती है। 215 हाई कोर्ट के लिए है, एक सौ उनतीस सुप्रीम कोर्ट के लिए है, 215 हाई कोर्ट के लिए है। एक इश्यू भी है कि यार देखो, पिछली बार प्रशांत भूषण एडवोकेट थे, उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से बोला था कि यार आप तो इतनी महंगी महंगी बाइक राइड कर रहे हो, कोविड नाइन्टीन में मास्क भी नहीं पहना। एक तरह से उन्होंने अपना स्टेटमेंट दे दिया। तो ऐसे ही बहुत सारे स्टेटमेंट होते हैं, जैसे कल का article 19 clause A sub clause A में, clause one sub clause A में ये बोला गया है कि कहीं ना कहीं आर्टिकल 19 की राइट टू फ्री स्पीच को भी वॉयलेट करता है। ठीक है ना, अब बात करते हैं कुछ एडिटोरियल की। सबसे पहले एडिटोरियल वही आता है कि यार महंगाई इतनी तेज़ों से बढ़ रही है तो क्या करना चाहिए, कैश ट्रांसफ़र करना चाहिए। वही कल का ही चीज़ को इन्होंने पूरे एडिटोरियल में बदल दिया। धीरे धीरे क्या हो रहा है, जो डिमांड हो रही है वो कम हो रही है, जीएसटी के उतना ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं पड़ रहे है, जीएसटी बहुत ज़्यादा लग रही है, लोगों की जो इन्फ्लेशन महंगाई दर है वो बढ़ रही है, लोगों को जो इवन जो डिमांड है, अब देखो लॉकडाउन लगेगा तो सिंपल सी बात है यार, आपका जो फूड हैबिट आप कंज्यूम कर रहे थे पिछले कुछ दिनों में जब लॉकडाउन नहीं था, तो ऑफकोर्स उसके बदले कम हुआ होगा। आप सब्जी देखिए, बेसिक लेवल पे समझिए, आप सब्जी लेने जा रहे हैं तो आपको, आप नहीं जा रहे हैं कुछ तीन दिन में एक ही दिन में लेके आ रहे हैं, बट नॉर्मली देखिए हालांकि एसेंशियल आइटम्स खुले हैं बट दस बजे तक, किसी जगह आठ बजे तक, सिर्फ दो घंटे के लिए खुले हैं, तो इससे डिमांड बढ़ जाती है। और डिमांड बढ़ेगी, आप कहोगे अगर आप देखोगे ना छोटी छोटी चीज़ों का दाम एक दो रुपये बढ़ा के दे रहे हैं वो, तो इन्फ्लेशन ग्राउंड लेवल से ही बढ़ते हुए आया है। अनएम्प्लॉयमेंट रेट बहुत ज़्यादा बढ़ा है, लोगों के पास पैसे नहीं है कुछ चीज़ खरीदने को, इनफॉर्मल सेक्टर बहुत ज़्यादा बढ़ा है। रिपोर्ट में ये भी देखने को मिल रहे हैं, the infection and death linked to the disease from the villages and towns portray grim picture. बहुत ज़्यादा ग्रामीण क्षेत्र में तो और ज़्यादा इनइक्वलिटी यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो सबसे बड़े इसके पीछे आ, क्या सरकार कर सकती है यार, एक तो सरकार कर रही है प्रधानमंत्री ग्राम ग्रामीण कल्याण योजना, जिसके अंतर्गत पाँच किलो चावल और गेहूं फ्री मिल रहा है, एक किलो जो दाल है वो फ्री मिल रही है, कैश ट्रांसफ़र दिया जा रहा है। और उसमें से मैं एक और को इंक्लूड करूंगा, सेक्स वर्कर और ट्रांसजेंडर के लिए अभी एक नई स्कीम लाई गई है, वो मैं बताता हूँ ट्रांसजेंडर के लिए, ठीक है। और कैश ट्रांसफ़र सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ओके। तो ये कुछ सॉल्यूशन भी है, प्रॉब्लम्स भी बता दी। ये पॉलिटिक्स इससे रिलेटेड है, केरला की, इसको बिल्कुल भी डिस्कस नहीं करना है। और नेक्स्ट एडिटोरियल आप सबको पता था मराठा रिजर्वेशन से रिलेटेड। 5 मई को सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया था जो मराठा का रिजर्वेशन है अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। जो महाराष्ट्र में बात की जा रही थी ना मराठा कम्युनिटी के बारे में, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, ठीक है। उनको रिजर्वेशन शिक्षा के क्षेत्र में और जो जॉब है उन पर नहीं मिलेगा। कोर्ट ने ये बोला था कि मराठा कम्युनिटी सबसे पहले यार सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लास में नहीं आती है। क्या रीज़न दिए थे ये कि एस सी बी सी में नहीं आते। सेकंड, जज ने ये भी देखा था कि यार इंदिरा सोहना केस आप सबको बताया 50% का रिजर्वेशन है कि कोई भी राज्य 50% से ज़्यादा रिजर्वेशन नहीं दे सकता। हालांकि कुछ ऐसे राज्य होते हैं जहां पर देने की ज़रूरत पड़ जाती है उस कम्युनिटी को और एग्जिस्टिंग रिजर्वेशन भी कम नहीं किया जा सकता, तो इसके लिए उसको उस कानून को नाइन्थ शेड्यूल में डाल दिया जाता है, बट वो तभी जब राज्य आ, मतलब जो कोर्ट माने तब, ठीक है। दूसरा ये भी बोला कोर्ट ने, ये बोला कि राज्य सरकार के पास कोई इंडिपेंडेंट पावर नहीं है कि किसी ग्रुप को बैकवर्ड क्लास वो डिक्लेयर करे, राइट। तो चलिए इस पूरे आर्टिकल में, अब जो ये पूरा आर्टिकल दिया है ना, ये पूरा आर्टिकल आपके नोट्स के फॉर्म में दिया है कि इंदिरा साहनी केस क्या है, वन हंड्रेड सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट क्या है, इसके पीछे कैसे आया। तो इसके वजह से इसको ना पढ़ के, इसको भी आपको नहीं पढ़ना, तो इसी यही पूरे नोट्स को मैंने पूरी अच्छी तरह अच्छे से कंपाइल करके एक तरह से अच्छे मतलब एक स्ट्रक्चर फॉर्म में नोट्स बना दिए हैं। तो आप सिंपल सी बात है, आप किसको ये टेढ़ी मेढ़ी खीर खाना चाहोगे या सीधे ही खीर खाना पसंद करोगे? सीधे खीर खाओ, ठीक है। टेढ़ी मेढ़ी खीर फ़ायदा नहीं है, उसमें अपने जो है वॉलनट, किशमिश, काजू, ये सब हैं जो हमारी नोट्स हैं। चलो सब लोग बैठ जाओ national commission for backward classes पढ़ने के लिए। वन हंड्रेड सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 2018 में हुआ, इसने national commission for backward classes को कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया। एनसीबीसी के पास एक अथॉरिटी है, एनसीबीसी वो एग्जामिन करेगी कंप्लेंट्स एंड वेलफेयर मेजर, मतलब जो भी बैकवर्ड क्लासेस के अगेंस्ट कंप्लेंट्स आई होंगी उसको एनसीबीसी देखेगी। प्रीवियसली एनसीबीसी एक स्टैच्यूटरी बॉडी हुआ करती थी ministry of social justice and empowerment के अंदर। स्टैच्यूटरी मतलब जो सिर्फ लीगल बैकिंग है, मतलब लोकसभा राज्यसभा में बिल पास हुआ, प्रेसिडेंट के साइन, मतलब संविधान से उसका कोई रिलेटेड नहीं है। अब तो एनसीबीसी को एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी बना दिया गया है। इससे पहले भी नाइनटीन फिफ्टीज़ और नाइनटीन सेवेंटीज़ में काका कालेकर और बीपी मंडल केसेस आए थे बैकवर्ड क्लासेस को पूरे अच्छे से देखने के लिए कि किस तरह से कैटेगराइज किया जाए। 1992 में इंदिरा साहनी केस आया, ये मैंने पूरा आर्टिकल से ही यहाँ पर इंक्लूड किया है। सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि government to create a permanent body to entertain, examine and recommend the inclusion और एक्सक्लूजन ऑफ बैकवर्ड क्लासेस, ठीक है, क्योंकि यार बैकवर्ड क्लासेस सबसे ज़्यादा अभी सफ़र कर रहे हैं। तो 1992 में इंदिरा साहनी जो केस आया था उस पर सरकार ने बोला था, अगर मैं बोलूँगा वन हंड्रेड सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट अभी इंदिरा साहनी केस के वजह से आया है तो ये कहना गलत नहीं होगा, राइट, क्योंकि वहीं पर बोला था सरकार से कि एक, एक परमानेंट बॉडी आप बना ही लो, ठीक है।
तो जब ऐसी बात आई तो 2017 से बिल लाना शुरू कर दिया। बिल का नाम है 100, देखो आपको कि 123 है, आपको कि 102 क्या है फिर, बहुत सिंपल है। अगर आप फ्रेशर हैं तो आपको बता दूं, क्योंकि जो बड़े खिलाड़ी हैं जो पहले से पढ़ रहे हैं उनको पता है कि पहले एक बिल लाया जाता है, जब वो पास होता है पूरे अच्छे से तब वो एक्ट बनता है, ठीक है। तो बिल तो बहुत सारे लाए जा सकते हैं, ठीक है, और हर बिल सिंपल सी बात एक्ट नहीं बनेगा। तो 123rd कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल है 2017 में। देखो अब ये जो है जब बिल पास हुआ तब एक्ट बना ये, ठीक है। तो तभी तो आप कहोगे यार ये 123rd ही एक्ट क्यों नहीं बना, क्योंकि मैंने कहा बिल बहुत सारे होते हैं, कोई डिसॉल्व भी हो जाते हैं, तो नंबर तो वही रहेंगे, है ना। 2017 में पार्लियामेंट में जो है इसको पेश किया गया, पार्लियामेंट ने पास किया और रिपील किया national commission for backward classes जो पुराना बिल था। और एक्ट 1993 में दस 1993 एक्ट बिंग बिकेम इररेलिवेंट, और बिल को जो 2017 में पास किया गया था 2018 में परमिशन मिल गई और उसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस मिल गया। स्ट्रक्चर की बात करते हैं, पांच मेंबर हैं, एक चेयरपर्सन, वाइस चेयरपर्सन, तीन मेंबर। प्रेसिडेंट ही उनको अपॉइंट करेंगे by warrant under his seal and hand, मतलब उनके सिग्नेचर होते हैं पूरे, इसका मतलब ये होता है पर्टिकुलर में। कंडीशन ऑफ सर्विस क्या होती है, वाइस चेयरपर्सन वो प्रेसिडेंट ही डिटरमाइन करेंगे। आर्टिकल 340 इसके लिए ऐड किया गया, आ, मतलब इसके अंदर सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस को आइडेंटिफाई किया जाएगा, ठीक है। और one hundred second constitutional amendment act ने इंसर्ट किए दो आर्टिकल और, आर्टिकल 338 बी, 342 ए, और बहुत सारे चेंजेस भी किए 366 में। आर्टिकल 338 बी है क्या, इसमें एनसीबीसी को एक पावर दी जाती है कि आप जो वेलफेयर मेजर्स है कंप्लेंट्स को आप चेक करोगे। 342 ए में क्या है, ये एम्पावर करता है हमारे राष्ट्रपति जी को कि आप स्पेसिफाई करोगे सोशली और एजुकेशनली बैकवर्ड क्लासेस बहुत सारे स्टेट और यूनियन टेरिटरी में। He can do this in consultation with governor of concerned state. However law enacted by parliament will be required if list of backward classes to be amended. समझे, ये देखो एक कानून की ज़रूरत पड़ेगी अगर पार्लियामेंट, पार्लियामेंट मतलब पार्लियामेंट की ही फाइनल जो है परमिशन आएगी अगर उस लिस्ट में कोई बदलाव करना है। सपोज मान के चलो अभी सपोज छः सौ बयालीस बैकवर्ड क्लासेज है अलग अलग राज्यों में और अब उसमें लिस्ट में छः सौ तैंतालीस करने हैं, तो पार्लियामेंट का एक कानून उस पर लगेगा, ठीक है। तो नया कमीशन सबसे पहले पुराने कमीशन से अलग कैसे है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। सबसे पहले यार और ज़्यादा पावर दे दी गई है। दूसरा जो बैकवर्ड क्लासेस है, act has recognise the backward classes also need development in addition to reservation, तो इसमें एस सी बी सी इंक्लूड कर दिया गया है। आर्टिकल 342 में तो पढ़ा ही चुका था। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल कुछ यहाँ पर सोशल सिक्योरिटी से रिलेटेड है। सोशल सिक्योरिटी मतलब कुछ नहीं होता। देखो आपने सरकार के लिए काम किया, अब सरकार के बेनिफिट के लिए काम कर रहे हो, देश के बेनिफिट के लिए काम कर रहे हो, देश के हित के लिए काम कर रहे हो, तो सरकार का भी ये आपका प्रति ये रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है, वो भी आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस दे बहुत ज़्यादा बहुत सारी सिचुएशंस में। कोविड नाइन्टीन आता है तो लाइवलीहुड डिस्ट्रॉय किया, इनफॉर्मल वर्कर्स बढ़े, लोगों की इनकम कम हो गई, ये सब चीज़ें देखने को मिली। तो इमेजिन यहाँ पर ये किया जा रहा है कि यार क्या सभी लोगों को एक मिनिमम पैसा मिल सकता है क्या? तो नाउ एडिटोरियल यहाँ पर पॉज क्यों हुआ, क्योंकि काढ़ा ऑफर किया गया था, आप सबको पता है काढ़े की रेसिपी, ठीक है। हिमांशु को तो कुछ ज़्यादा ही पता है, हिमांशु ने तो अलग अलग अपने इंग्रेडिएंट्स, हिमांशु ने अपनी फैक्ट्री खोली है लगता है, ठीक है। चलिए आ, बात कर रहे थे हम कि यार इतना ज़्यादा लाइवलीहुड डिस्ट्रॉय हुआ, लोगों के पैसे कम हो गए, इनफॉर्मल सेक्टर। अब बात ये आती है कि इमेजिन कीजिए, एडिटोरियल वाला हमसे इमेजिन करवा रहा है, ये मतलब वो डायरेक्टली सॉल्यूशन हमें देना चाहते हैं कि एटलीस्ट अगर मिनिमम इनकम गारंटी सभी के पास होती तो माइग्रेंट वर्कर्स को क्या दिल्ली से अपने गांव जाना पड़ता? नहीं, ठीक है। चलिए कौन कौन से गैप हैं। इंडिया पार्लियामेंट ने सितंबर 2020 में एक लॉ पास किया गया, सोशल सिक्योरिटी कोड, और उसमें सबसे बड़ी अभी जो नेगेटिव चीज़ें हैं, बेसिक क्यूरेटिव हेल्थ केयर से अभी सफ़र करना पड़ रहा है। इंडिया का भी बजट देखोगे हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर का एक परसेंट की जीडीपी तक है, जो और देशों के मुकाबले बहुत ज़्यादा कम है, ठीक है। तो अब बात यह आती है कि सोशल जो सिक्योरिटी कोड है 2020, उसने कहीं ना कहीं बहुत सारी जो एग्जिस्टिंग स्कीम्स भी थी ना, उसको भी क्या है मर्ज कर दिया गया है इनफॉर्मल वर्कर का, तो ये अच्छी बात नहीं है। दूसरा सोशल सिक्योरिटी जो कोड है 2020 का, उसमें ये भी देखने को मिलता है कि बहुत, देखिए सोशल सिक्योरिटी स्कीम का मतलब क्या है, बहुत सारे लोगों को मिलती है यार वो, जैसे मैटरनिटी बेनिफिट, ये एक सोशल सिक्योरिटी स्कीम है। जैसे मैं कहूँगा कि अगर महिला प्रेग्नेंट है, अगर वो काम कर रही है प्राइवेट या पब्लिक इंस्टीट्यूशन में, तो उनको कुछ महीने का रिलीफ मिलता है, तीन से चार आफ्टर द प्रेगनेंसी, तो उसी को कहते हैं सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट। और ये हर चीज़ में होता है, ये मैटरनिटी ही नहीं बल्कि जो प्रोविडेंट फंड है, इंश्योरेंस स्कीम है, ग्रेचुटी है, जो मतलब गिफ्ट दिए जाते हैं, एक्स्ट्रा इनकम दी जाती है आप लोगों को, तो ये सब सोशल सिक्योरिटी के अंदर आते हैं। तो सबसे पहले अभी पहला ये है कि स्टेट इंश्योरेंस जो एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय थ्रेशोल्ड था वो विड्रॉ कर लिया, अब सेंट्रल गवर्नमेंट ही ईएसआई को देगी, ठीक है, जो कि बहुत डिले होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा आना मतलब बहुत ज़्यादा डिले होना, ठीक है। स्टेट से एक वक्त के लिए आ जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट का पैसा थोड़ा सा लेट भी आता है, राइट। नाउ अब सेकंड जो मुद्दा मैं आपको बताने वाला हूँ सोशल सिक्योरिटी का, सबसे ज़्यादा वर्स वाला है, कंसर्न वाला है। मैं कहूँगा अभी जो इनफॉर्मल सेक्टर में काम करते हैं ना लोग यार, अगर सरकार सोशल सिक्योरिटी या कुछ मिनिमम पैसा देना चाहती है तो उन लोगों को रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ता है। जो पहली नेसेसरी कंडीशन है कि पहले आपको रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा यूनिवर्सल कवरेज के लिए। अगर आपको सोशल सिक्योरिटी के बेनिफिट उठाने हैं तो आपको ऑनलाइन पोर्टल में जाके रजिस्टर करना पड़ेगा। तो आप सोच सकते हो, एक चीज़ बताता हूँ कि क्या इतनी अवेयरनेस है उनको सोशल सिक्योरिटी की, तो लोगों को तो जो मिडिल मैन है वो ज़्यादा पैसा खाते हैं। इनफॉर्मल वर्कर ऐसे हैं जिनको पास जो सोशल सिक्योरिटी स्कीम के बारे में पता ही नहीं है, डिजिटली इलिटरेट हैं, मतलब उनको कैसे वो ऑनलाइन रजिस्टर करेंगे। क्या होता है ना, बहुत सारे मिडिल मैन आते हैं, अगर पंद्रह सौ रुपये मिल रहे हैं सपोज, सात सौ रुपये तो वो खुद ही डाल लेते हैं अपने जेब में, ठीक है, इस वजह से। डेफिनेट और अनएम्बिगुअस प्रोविजन लिखे गए हैं, डेफिनेशन पूरी क्लियर नहीं है, ये भी सोशल सिक्योरिटी का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। तो इसके सॉल्यूशन क्या हो गए, देखो आप सबको पता है जो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स होते हैं यार, एक राज्य से दूसरे राज्य में फैले रहते हैं, तो सबसे पहला एक सॉल्यूशन ये है इंटर स्टेट अरेंजमेंट पक्का होना चाहिए। बट यहाँ पर ऐसा होता नहीं है, पहले वो चीज़ सेंट्रल गवर्नमेंट इंप्लीमेंट करती है, फिर राज्य सरकार इंप्लीमेंट करती है। इंटर स्टेट तो कनेक्शन आप लोग बनाओ, क्योंकि आप सबको पता है एक माइग्रेंट वर्कर आप उससे पूछोगे कहाँ का है, वो कहेगा आपको दिल्ली में मिलेंगे, वो कहेगा तमिलनाडु का है, वो दिल्ली में मिलेगा वो कहेगा बिहार का हूँ, दिल्ली में मिलेगा वो कहेगा उत्तराखंड का हूँ। तो बहुत सारे एक ही दिल्ली में अगर वो मिल रहा है तो वो अलग अलग राज्यों से है, ठीक है। तो इंटर स्टेट कनेक्शन बनाने की बात आती है, ये आप अपने आंसर में लिखना। मैटरनिटी बेनिफिट, मैटरनिटी बेनिफिट पहले अभी सिर्फ जहाँ पर दस से ज़्यादा वर्कर्स हैं उन्हीं को बेनिफिट मिलेगा, बट जो इनफॉर्मल सेक्टर है अभी भी अनऑर्गेनाइज सेक्टर में नहीं मिलता मैटरनिटी बेनिफिट। मतलब जो महिलाएं अनऑर्गेनाइज सेक्टर में वो तो आई नहीं रही है इसके अंदर, तो फ़ायदा क्या। एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड मतलब जो एक तरह से आपकी पेंशन की तरह, मतलब आप अपनी सर्विस के दौरान कुछ पैसे इकट्ठा करते हो फिर बाद में आपको मिलता है, तो वो भी बीस से ज़्यादा वर्कर जहाँ पर एम्प्लॉय होंगे, यहाँ पर भी इनफॉर्मल सेक्टर को हटा दिया गया है। पेमेंट ऑफ ग्रेचुटीज, यहाँ पर मतलब जो कुछ पेमेंट होते हैं, यहाँ पर जहाँ दस लोग एम्प्लॉय है, यहाँ पर भी इनफॉर्मल सेक्टर नहीं है। तो सोचो इनफॉर्मल सेक्टर में ही यार हमारी मोस्ट फिफ्टी परसेंट से सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा जनता इनफॉर्मल सेक्टर में है, तो यार सोशल सिक्योरिटी तो उनको मिल ही नहीं पा रही है, क्योंकि वो तो हर जगह से हटे हुए हैं। तो एट द एंड मैं यही कहूँगा कि फोकस करना चाहिए इनफॉर्मेलिटी पे भी। ब्रिक्स समिट में भी भारत ने इस पर फोकस किया गया था, और this is a dreadful failure on the part of state in the time of dire crisis for the nation. अब यार इनफॉर्मल सेक्टर ही है हमारे ज़्यादा और उनको ही सोशल सिक्योरिटी स्कीम नहीं मिल रही है। नाउ नेक्स्ट है a thaw in India Pakistan trade relation. अगर मैं बात कर रहा था पहले भी, हमेशा यही करता हूँ कि यार अगर इंडिया और पाकिस्तान में इतना डिस्प्यूट होता है फिर भी यार वो ट्रेड कंटिन्यू रखे, क्योंकि एक वक्त के लिए इंडिया और पाकिस्तान की जो डिस्प्यूट है वो सुलझ सकता है, बट चाइना जापान का डिस्प्यूट कभी नहीं सुलझ सकता, क्योंकि जापान ने बहुत ज़्यादा एट्रोसिटीज़ की थी चाइना पे, सेक्सुअल असॉल्ट, रेप बहुत सारे कर रहे थे उस समय वर्ल्ड वॉर वर्ल्ड वर्ल्ड वन और टू के समय पर। और बात यह आती है कि फिर भी जापान और चाइना के बीच में ट्रेड रिलेशन बहुत अच्छे हैं। बट यहाँ पर अभी हाल में क्या हो रहा था कि इकोनॉमिक जो कोऑर्डिनेशन कमेटी है पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है, उन्होंने हमसे शुगर और कॉटन का जो इम्पोर्ट है वो रिजेक्ट कर दिया गया था, और हमसे ये बोल रहे थे जम्मू एंड कश्मीर में आप पर्टिकुलर स्टांस दीजिए।
पुलवामा अटैक के बाद भी हुआ, जब क्रॉस बॉर्डर स्ट्राइक्स हुई, इंडिया ने पाकिस्तान से मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा छीन लिया। मोस्ट फेवर्ड नेशन का दर्जा देने पे क्या होता है, हम कुछ जो टैक्स होते हैं वो कम कर देते हैं, बट जैसे ही इसको हटाया पुलवामा अटैक के बाद हमने 200% इंपोर्ट ड्यूटी लगा दी। मतलब अब जो भी होगा तो इंपोर्ट ड्यूटी हमारी भारत सरकार लेगी। तो जब इंडिया ने जम्मू एंड कश्मीर का जो पूरा स्टेट का दर्जा छीन लिया, पाकिस्तान ने भी बायलैटरल ट्रेड को सस्पेंड कर दिया। अब मुद्दा यह आता है कि क्या अभी भी कोई बीच में उनके ट्रेड चल रहा है या पूरी तरह कंप्लीटली सस्पेंड है? मैं कहूँगा आंसर है इसका नहीं। क्यों? देखिए, ऐसा पास्ट में भी हो चुका है कि बड़े-बड़े इंसिडेंट हुए हैं। 1965 का जब युद्ध हुआ था इंडिया पाकिस्तान के बीच में, उसके बाद 1974 में जो है दोनों कंट्री ने एग्री किया कि हम लिस्ट ऑफ कुछ आइटम्स एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे, जिसमें एग्रीकल्चर कमोडिटीज़ थी। अब ये सबसे जो ये चीज़ें आपको बुक में नहीं मिलेंगी, ठीक है, ये एडिटोरियल में ही आती हैं, ये चीज़ याद रखना, तभी एक न्यूज़पेपर पढ़ना जरूरी है, ठीक है। इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशन में आप ये चीज़ें डालें कि ऐसा पास्ट में भी हो चुका है, जहाँ पर अपनी डोमेस्टिक मार्केट जो सीजनल शॉर्टेज होती है उसको फुलफिल करने के लिए दोनों ही देशों ने बायलैटरल ट्रेड स्टार्ट किया। हालांकि बायलैटरल ट्रेड बार बार पाकिस्तान की सरकार जो है वो हटा भी देती है, ठीक है, लिफ्ट भी कर देती है, बैन हटा देती है, पर कभी बैन लगा भी देती है। अब बात करता हूँ कि इंडिया इम्पोज करती है 200% इंपोर्ट ड्यूटी, और इंडिया का एक अच्छा है कि ना ही इंडिया एक्सपोर्ट बैन कर रही है ना ही इंपोर्ट बैन कर रही है। इंडिया बस सिर्फ टैक्स जो ड्यूटी है वो बढ़ा देती है। इंडिया के इंडिया की फॉरेन पॉलिसी बहुत अच्छी है कि इंडिया कभी ट्रेड को कट नहीं कर रहा। ये चीज़ें आती है पाकिस्तान, पाकिस्तान कहता है कि हम पूरी तरह कट कर रहे हैं, और खुद ही भुक्कड़ देश है, खुद ही उसको लॉस होता है। मतलब वो होता है ना कि यार अपना ईगो रखना है, पता नहीं किस बात का ईगो। पाकिस्तान में तो ईगो होना ही नहीं चाहिए, आप सबको पता है किस बात का ईगो। अपने यहाँ से बोलते हैं कि हम एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैन कर देंगे, घाटा उनको ही हो रहा है। फिर भी देखो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी कितनी अच्छी है कि while India impose 200% duty and no ban on export, Pakistan banned both export and import. ठीक है, पाकिस्तान को अलग ही एटीट्यूड है। ठीक है, एक जाकिर खान का डायलॉग है, तुझ में किस बात का एटीट्यूड, तो वही पाकिस्तान के लिए अभी अप्लाई होता है। बट 2020 और 21 के दौरान अप्रैल फरवरी में बायलैटरल ट्रेड 280 मिलियन का देखने को मिला, जिसमें भारत सरकार ने एक्सपोर्ट किया पाकिस्तान को 278 मिलियन और इंपोर्ट किया 2 मिलियन का। तो फायदा किसका? अपने भारत का। Nearly 77% of India export comprised, जिसमें वैक्सीन थी, कुछ दवाइयाँ थी। अब इनको तो लेना ही पड़ेगा यार, इतना हालात ऐसी हैं, खस्ता हैं, तो लेना पड़ेगा। सबसे ज़्यादा खजूर, अगर कोई बोलेगा ना हम पाकिस्तान को सबसे ज़्यादा क्या एक्सपोर्ट करते हैं, वो है नहीं, इंपोर्ट क्या करते हैं, आ, पाकिस्तान से हम खजूर इंपोर्ट करते हैं, ठीक है, ये चीज़ याद रखना। उसके बाद बहुत सारी इथिल अल्कोहल भी चीज़ें होती हैं, बट खजूर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आ, जो हार्ट अटैक ये सब चीज़ों के लिए खजूर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहते हैं, ठीक है, अपने वेट को इंक्रीज़ करने के लिए भी। अब बात आती है कि a closer look at the trade data reveals export. Bharat सरकार तीन सौ सत्तावन प्रोडक्ट एक्सपोर्ट करता है और सिर्फ 25 आइटम इंपोर्ट करता है। तो अभी हम यही कहेंगे कि दोनों ही सरकार को नॉन कॉपरेशन रिकॉग्नाइज करना चाहिए, रेस्ट्रिक्शन को हटा देना चाहिए और बिजनेस दोनों को इकोनॉमिक एंगल देखना चाहिए, राइट। नाउ बात आती है पीएम केयर्स फंड को डिस्क्लोज करनी चाहिए अपने डिटेल कोविड नाइन्टीन के लिए, ऐसा एक पिटिशनर ने बोला, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं है। पिटिशनर ने बोला यार ये पीएम केयर्स फंड हमारे लिए तो आफ्टर ऑल इसको डिस्क्लोज करो। मिस्टर गोखले ने ये भी बोला कि पीएम केयर्स फंड के लिए सुप्रीम कोर्ट को सुओ मोटो स्टार्ट करनी चाहिए, मतलब जब तक बिना पिटिशन के भी आप स्टार्ट करो, सुओ मोटो मतलब खुद से ही डिटेल निकालने की कोशिश करो। पीएम केयर्स है क्या उसको भी जान लेते हैं। पीआर पीएम केयर्स फंड आप सबको पता है अट्ठाईस मार्च दो हज़ार बीस को ये बन चुका था, जिसमें माइक्रो डोनेशन आप कर सकते थे। प्राइम मिनिस्टर चेयरमैन है, दूसरे minister defence minister, home minister, finance minister है। और पीएम केयर्स फंड को लेकर ये मुद्दा था कि यार ये इन्फॉर्मेशन किसने कितने रुपए डोनेट किए, ये इन्फॉर्मेशन सरकार नहीं देना चाहती थी। सरकार का ये कहना था कि ये राइट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट के अंदर नहीं आता। पीएम केयर्स फंड क्वालिफाई होगा सीएसआर एक्सपेंडिचर के लिए भी, मतलब अकॉर्डिंग टू कंपनीज एक्ट दो हज़ार तेरह जो भी कंपनी है अगर उसका टर्नओवर एक हज़ार है या पाँच करोड़ रुपए उसको बेनिफिट हुआ है तो उसका दो प्रतिशत आपको सरकार को देना पड़ेगा, ताकि सरकार सो, जो कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी का पैसा ले। मतलब हर एक कंपनी की एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है सरकार की तरफ से, सरकार की कि आप क्या करोगे, कुछ पैसा दोगे अपने प्रॉफिट का, दो परसेंट पाँच करोड़ बेनिफिट हुआ है तो, ताकि हम शिक्षा और स्वास्थ्य में खर्च करें। तो अगर आप पीएम केयर्स में डोनेट कर रहे हो तो वो सीएसआर में भी इंक्लूडेड होगा, ठीक है, वो तब की बात है पिछले साल की। नाउ अब बात आती है छह यूनेस्को हेरिटेज साइट्स ऐड की गई। सबसे पहला है गंगा घाट वाराणसी की, कांचीपुरम का मंदिर, सतपुरा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश। अब डायरेक्टिव प्रीलिम्स में ये पूछा जाएगा, ये इंडिया के tentative list of UNESCO world heritage sites में इंक्लूड हो गया। हालांकि अभी भी बहुत सारे नॉम नेम जो है नॉमिनेट किए गए हैं, इसको अच्छे से डिटेल में एक दो दिन बाद और आएगा जो परफेक्टली हो जाएंगे। रिसेंटली और ज़्यादा प्रपोजल भी दिए गए, मराठा का मिलिट्री आर्किटेक्चर, हीरे बेंगल मेगालिथिक साइट, ठीक है, कर्नाटका में, भेड़घाट, नर्मदा वैली मध्य प्रदेश में, और बहुत सारे चीज़ें। तो अभी तीन चीज़ें तो फिक्स हो गई हैं, गंगा घाट वाराणसी, टेम्पल कांचीपुरम का और सतपुरा टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश का। World heritage sites by UNESCO topic cover आता है इंडियन कल्चर में, ये पूछा जाएगा। मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर, ये फरवरी के कुछ न्यूज़ है। धौलीवीरा एक हड़प्पन साइट है जो सबमिट की गई थी nomination of world heritage sites in twenty nineteen twenty twenty. Nomination of dossier of Shanti Niketan India sacred ensemble of Hoysala have been submitted. देखिए अलग अलग नॉमिनेट करते रहते हैं, प्रपोजल आते रहते हैं, बट अभी के एट प्रेजेंट कौन कौन सी साइट्स हैं, कितनी साइट्स हैं। एट प्रेजेंट इंडिया के पास अड़तीस वर्ल्ड हेरिटेज की प्रॉपर्टीज़ हैं। अभी अभी एक दो दिन के बाद आप वेट करोगे, अपडेट आने पर मैं इसको पूरी आपको डायरेक्टली बता दूंगा, क्योंकि अभी तो प्रपोजल चल ही रहा है, है ना। Beside, India has 42 sites listed under tentative list, which is a pre-requisite condition for inscription as World Heritage Site. World Heritage Sites होती क्या हैं? World Heritage Sites classified as natural, प्राकृतिक भी हो सकती हैं, जो बनाई गई भी हो सकती हैं, जैसे आर्किटेक्चर बनाना प्राकृतिक भी हो सकती हैं, इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस की हो, स्पेशल प्रोटेक्शन उसको आ, होता है। ये ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करता है यूनाइटेड नेशन और यूनाइटेड नेशन का यूनेस्को। यूनेस्को बिलीव ये करता है कि अगर किसी को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स ह्यूमैनिटी के लिए, अपने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जानने के लिए भी इम्पोर्टेंट रहता है। लिस्ट मेंटेन की जाती है यूनेस्को के द्वारा। ट्वेंटी वन यूनेस्को मेंबर हैं जो जनरल असेंबली इलेक्ट करती है। और दूसरा बहुत सारी चीज़ें हैं कि each world heritage sites remains part of legal territory of state where the sites is located, UNESCO consider it in interest of international community. अब सपोज कोई साइट है, इसका मतलब क्या वो यूनेस्को की हो जाएगी अगर उसको हेरिटेज नहीं, वो लीगल टेरिटरी उसी देश की रहेगी, ठीक है। कोविड के केसेस ढाई लाख हुए, थोड़ा सा कम देखने को मिला, पर डेथ देखो यार चार हज़ार से साढ़े तीन हज़ार के बारे में हो ही रही है। मैंने कहा ट्रांसजेंडर के लिए कोई स्कीम नहीं है, तो मैं बोलूँगा सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री ने इस मुद्दे पर फोकस किया, शायद हमारा हिंदू एनालिसिस देखा होगा, मैं भी मजाक की बात कर रहा हूँ, बट हमने इस मुद्दे को, अगर आप रेगुलर फॉलोअर हैं तो आपको पता होगा, मैं हमेशा एक पॉइंट जो नहीं भी दिया रहता ना एडिटोरियल में, वो हमेशा बोलता हूँ कि सेक्स वर्कर और ट्रांसजेंडर के लिए कोई स्कीम लाई ही नहीं गई। तो अभी मे बी सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री हमारी हिंदू एनालिसिस देखती होंगी तो उनको ख्याल आया होगा कि transgender community to get financial aid, तो वन टाइम फाइनेंशियल असिस्टेंस पंद्रह सौ रुपये का दिया गया at a time that livelihood have been affected due to COVID nineteen pandemic, right. अभी यहाँ पर देखिए बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट में डॉक्टर हैं, एक बहुत सारे मेरे भी फ्रेंड हैं यहाँ पर प्राइवेट हॉस्पिटल्स हैं चंपावत ज़िले में, और जिन पर वो कोविड वार्ड पर उनकी ड्यूटी लगी है, और मैंने जब उनसे बात की तो वो अपने जो घर हैं बीस तीस दिन से नहीं गए हैं। मैंने बोला भाई सैलरी बताओ अपनी कितनी है, उनने कहा पहले सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड मिलती थी, अब उसको बढ़ा के फिफ्टीन थाउजेंड कर दी गई है, ठीक है। बट बात ये आती है कि क्या प्राइवेट हॉस्पिटल की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, या वो तो यार ओवर टाइम कर रहे हैं इसलिए, बट एनएचआरसी ने ये बोला कि यार जो कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड डॉक्टर है उनके लिए आप नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन के बेसिस पर आप आ, जो कंसिडर करो कि एडुकेट मेडिकल उनको केयर मिले, फाइनेंशियल प्रोटेक्शन उनको मिल पाए। अगर उनकी डेथ होती है तो देखो, हालांकि इंश्योरेंस कवरेज की बात की गई थी सरकार ने पहले भी, पर जो कॉन्ट्रैक्ट में आ रहे हैं उनके लिए भी और ज़्यादा मेडिकल असिस्टेंस दो। तो ऐसा किसने कहा? नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने। तो इसको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। आज मैंने अच्छे से आपको समझाने की कोशिश की है कि एनएचआरसी में अब बहुत बच्चे क्या करते हैं, लक्ष्मीकांत पढ़ते हैं और पुराना डाटा पढ़ के उनको लगता है कि यस पुराना डाटा ही सही है। अब देखो मैं आज इसलिए थोड़ा सा डिफरेंस लेके आया हूँ। देखो एक तो 1993 का एक्ट था, अब ह्यूमन राइट में सुधार किए गए 2019, जो 2019 वाला एक्ट है वो मैं आपको बताऊँ। पहले चेयरपर्सन सिर्फ chief justice of supreme court ही हो सकते थे, रिटायर्ड वो भी, पर अब चेयरपर्सन के retired chief justice of India भी होंगे, सुप्रीम कोर्ट के जज भी हो सकते हैं। आ, आपको बात ये पूछी जाती है आपसे टर्म्स की। देखो, the act states that chairperson and amended of NHRC will hold office of five years till the age of seventy years whenever is early, the bill reduces the term. अब ये जो ये पुराना एक्ट था उसमें पाँच साल था, ठीक है। अब जो ये बिल आया था ना, बिल ने रिड्यूस किया था जो टर्म है थ्री इयर्स को टिल द सेवेंटी ईयर्स तक, ठीक है। ये चीज़ याद रखना आप। रीअपॉइंटमेंट एक्ट अलाउ करता है रीअपॉइंटमेंट, बट यहाँ पर एक्ट अलाउ नहीं करता। तो ये सब चीज़ें जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो अपडेट हैं वो याद रखो। पाँच साल नहीं है, वो तीन साल है। जो पाँच साल आप पढ़ रहे हो वो पुरानी बुक से आप पढ़ रहे होगे, ठीक है। जो नया बिल है उसके बेसिस पर हमने उसको पढ़ाया है। अब बात करते हैं वर्ल्ड लेवल की न्यूज़ में। वो ये बिडेन चाहते हैं कि डी एस्केलेशन हो जाए। कल तो बिडेन ने इसराइल के जो प्राइम मिनिस्टर हैं बेंजामिन नेतन्याहू को, उनको कॉल भी किया था कि यार आप ये थोड़ा सा सीज़फायर रखिए, सिविलियंस मरने नहीं चाहिए। इसराइल ने एक्यूज़ किया चाइना को, आप एंटी सेमिटिज्म यानी कि जो जूइस होता है ना, एंटी हिंदू होता है, वैसे एंटी जूइस के लिए आप करा रहे हो, अपने टीवी पे भी ये चीज़ें चला रहे हो। यूएस अभी अस्सी मिलियन वैक्सीन डोजेज दे रहा है। श्रीलंका अपने बॉर्डर को बंद करने वाला है कोविड नाइन्टीन के बेसिस पे। चाइना प्रोटेस्ट कर रही है, यूएस ने भी कि ताइवान स्टेट से वो गुजरी। तो बहुत सारी ये चीज़ें चल रही हैं। भारत के लिए कुछ है क्या इंपॉर्टेंट? नहीं है, ठीक है। अभी नाउ आप कमेंट देख लेते हैं। पाइलागु गुरुदेव, मिस्टर अरुण नमस्कार sir. Polity, constitution and governance का क्या मीन है, what is the difference between them, what is governance in UPA. देखिए कॉन्स्टिट्यूशन, देखो पॉलिटी में बहुत सिंपल आर्टिकल वगैरह आपको याद करने पड़ते हैं। गवर्नेंस का मतलब एडमिनिस्ट्रेशन कैसे चलता है, ठीक है। पॉलिटी में आप देखोगे कि यार किस तरह से प्रेसिडेंट कौन से आर्टिकल में आते हैं, उनका काम क्या होता है। गवर्नेंस में आप देखोगे प्रेसिडेंट का अगर सपोज लफड़ा हो गया लेफ्टिनेंट गवर्नर के साथ, या दिल्ली में आपका लफड़ा हो गया एलजी और केजरीवाल जी के साथ, तो गवर्नेंस किस तरह से चलेगा, ये चीज़ें होती हैं डिफरेंस, ठीक है। और कहाँ से देखिए गवर्नेंस के लिए हम अभी नोट्स तैयार कर रहे हैं, तो वो पेड यूज़र हैं तो आपको मिल जाएगा। Miss Asu sir compulsory licence में, हाँ बिल्कुल, ये आपने बिल्कुल अच्छा बोला कि कंपलसरी लाइसेंस में या रिसर्च एंड डेवलपमेंट में थोड़ा सा इम्पैक्ट होगा। अगर मेरे में कंपलसरी लाइसेंस मेरे पेटेंट में ये करे सरकार, तो मैं दूसरा इन्वेंशन करना ही नहीं चाहूँगा। बिल्कुल सही है आपका एनालिसिस। सर मेरा एक सुझाव है कि आप बिल्कुल एमसीक्यू हम करवाएंगे, ठीक है, थैंक यू. एलजी की पावर इंक्रीज होने से दिल्ली गवर्नमेंट की पावर डिक्रीज हो जाएगी क्या? बिल्कुल हो जाएगी, क्योंकि जितने भी कानून लॉ मेकर होंगे प्रिया सिन्हा वो एलजी ही अब लेंगे। सर मुझे एनसीईआरटी की बुक्स खरीदनी है, आप बुक लिस्ट दे दीजिए। एनसीईआरटी की बुक लिस्ट क्या है मिस्टर मोहम्मद? सिक्स टू ट्वेल्थ है। आप UPSC गाइडेंस वाली प्लेलिस्ट में जाइए, आपको एक वीडियो मिलेगी, सब है। सर डब्ल्यू डी एम डी, देखिए वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट तो वर्ल्ड लेवल पर शो करता है ना, तो ये पूरे देशों को रेगुलेट करता है। उसी का एक रीजनल सेंटर है आईएमडी, तो आईएमडी एक रीजनल सेंटर है इंडियन ओशन के लिए। I followed you since uh, started your channel. It was about seven members and it's your effort, hard working. Thank you, Mr. Raj Singhania. Uh, thanks for your feedback. Sir, किसी भी कंपटीशन में रिजर्वेशन की ज़रूरत है ट्रीट आई थिंक देखिए वो कॉन्स्टिट्यूशनल चीज़ें हैं, पॉलिटी की चीज़ें हैं कि यार पहले से ही दबाया जाता है। अगर आप देखो कि कितने भी आ, जो ऐसे वर्कर्स हैं जो आ, जो अगर मैं बात करूं जो मैनुअल स्कैवेंजिंग करते हैं, हाथों से सफाई करते हैं गटर वगैरह की, वो अभी भी आप देखोगे बैकवर्ड क्लासेस के ही देखने को मिलेंगे। तो रिजर्वेशन देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। Sir second chamber means bicameral legislation और बाइकैमरल लेजिस्लेचर डिफरेंट नहीं, सेकंड चैम्बर का मतलब है बाइकैमरल लेजिस्लेचर, ठीक है, वही है जैसे यूपी बिहार में है, वेस्ट बंगाल अभी बनाने की बात कर रहा है। सर रिजर्वेशन की वजह से अपर क्लास को प्रॉब्लम होती होगी ना, आ, ये मैंने पढ़े थे आपके, बहुत अच्छा डिस्कशन है, करते रहो, ठीक है। सर आईपैड मैं ही खुद रखूँगा, <laughs> बहुत ज़रूरत है मिस्टर विनय, ओके, ठीक है। Sir we have right speak according to article 19, so my question is what is impact of NSA same as above journalist है। देखो राइट टू स्पीक है हमारा, बट एनएसए के दौरान होता क्या, किसी को भी अरेस्ट कर लिया जाता, तो राइट टू स्पीक तो हमारा खत्म हो गया ना, वायलेट हो गया। चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही करेंगे, थैंक यू।